हेलो फ्रेंट्स मैं अजय कुमार आप सबों का इस यूटूब चैनल में स्वागत करता हूं मैं अपने छात्रों के रिक्वेस्ट पर इंडियन पॉलिटी एंड कंस्ट्यूशन से समंधित विभिन विश्यों पर विडियो बना कर आपको प्रस्तूत कर रहा हूं हमें आसा है कि आप सबों को यह काफी पसंद आएगा और परिच्छों उप्योगी होगा आपके एक्जामनेशन के लिए काफी बेनिफिस्यल होगा तो आप इस विडियो को अन तक जरूर देखेंगे और लास्ट में जब इचर्चा समाप्त होगी लास्ट में कोश्चन्स भ पर विश्त्रीत चर्चा करने जा रहा हूं और इसमें बहुत सारे तक्निकी सब्द हैं साविधानिक शब्द हैं उनकी व्याख्या की जाएगी साथ साथ जिस प्रकार से सिबिल सेवाओं में और अन्य परतों की परिछाओं में प्रस्ण पूछी जाते हैं उन प्रस्णों के द्रिश्टिगत रखते हुए विसाई की चर्चा करने की कोशिश की जाएगी आप लोग पर इस चर्चा में ध्यान से सुनेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अपने पास कॉपी और पेन जरूर रखे होंगे कुछ अगर बताया जाता है कुछ लगता है आपकर कुछ नोट करने की बाते आती हैं सामने आप जरूर नोट करेंगे तो हां तो मैं इस चर्चा के सुरुवात करते हूँ यह बताना चाहता हूँ कि भारतिय समिधान की प्रस्तावना जैसा किसी भी पुस्तक के प्रारभ में आप इंट्रडक्षन या प्रीफेस या परिचे भूमिका का समावेश होता है इसी परकार भारतिय समिधान भी एक क्लेक्शन ऑफ लॉग के मद्यनिजर एक पुस्तक है एक भहत्पून पुस्तक है इस पुस्तक के आगे भी प्रेंबल यूज किया गया है प्रस्तावना का प्र परिश्तावना का परियोग सबसे पहले किस देश का समिधान में किया गया था तो आप देख रहे हैं कि प्रस्ताबना का प्रयोग सबसे पहले अमेरिकी कंस्ट्यूशन में किया गया सरपर्थम अमेरिकी समिधान प्रस्ताबना को समिलित किया गया था और आगे एक और प्रस्णा आते हैं कि नाना पालकी वाला को बारे में देख रहे हैं कि identity card of the constitution उनने कहा है इसको समिधान का परचे पत्र पलकी वाला ने समिधान का परचे पत्र का इसा basic information है इसके आगे आप देखेंगे कि प्रस्ताबना का जो आधार है वो कहां से है कहां पर अधारित है किस विश्वस्तु पर अधारित है तो इस संब्द में भी प्रस्त पू और इसमें डेट भी आप याद रखना है कि नहरू ने उद्यस प्रस्ताबना 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तूत किया था और इसी पर हमारी प्रस्ताबना आधारित है यह काफी इंपोर्टेंट इसको जरूर आप याद रखेंगे आगे प्रस्ताबना में जो टेक्स्ट हैं विश प्रस्ताबना को पढ़े होंगे या फिर दुवारा आप देख लेंगे इसमें प्रस्ताबना के जो सब्द हैं उन सब्दों को आप ध्यान से जब देखेंगे तो सामने बहुत सारे टेक्निकल टर्म्स आते हैं वहाँ पर बहुत सारे टेक्निकल टर्म आता है जैसे हम भार भारत के लोग भारत को एक शंपुर्ण परभुत संपन, समाजवादी, पंथ निर्पेच, लोकत अंत्रात्मक गर्णराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरीकों को आर्थिक, समाजिक और राजितिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपास की सुतंत्रता, पर्तिष्ठा और अवसर की श्रमानता प्राप करने के लिए तथा उन सम्मे व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और खंता थंशित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दिर्शंकल्प होकर अपनी इस समिधान सभा में आज दिनांग 26 नॉवंब और आतमार्पित करते हैं तो प्रस्तावना के इस सब्द को पूरा डिटेल्स में हाला कि याद करने की जरूत नहीं है अगर आप याद कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है कभी कभी पूछा जाता है मुझे भी एक बार इंटरिव्यू में पूछा गया था और मुझे अगर नहीं याद है तो आपको हतोसाइद होने की बात नहीं है परसान होने की बात नहीं है तो इससे एक-एक सब्द के बारे में हम डिटेल्स में जानना चाहेंगे क्योंकि इससे एक-एक सब्द के बारे में एक्जामनिशन में प्रश्न आया करते हैं तो आप आगे प्रियोग हुए है इंडिया वर्ड दो बार हुआ आया है प्रियोग में दोस्तों को जो आप याद रखेंगे आगे प्रिस्ताबना में जो तत्व है इनग्रेडियेंट्स और प्रियंबल इसमें बहुत सारे पार्ट हैं तो इसको हम लोग एक एक करके डिटेल्स में चर्चा करेंगे और यह इससे क्या होगा कब पीटी परिक्षा मुख परिक्षा और इंट्रिव्यू के लिए भी आप तयार अपने आपको पाएंगे और इस प्रस्ताब तत्व को हम चार भागों रख सकते हैं पहला है श्रोत दुसरा प्रकिर्ट जिसरा उद्येश और चाउथा इसके लागों होने किती थी और इन चारों को हम अलग-अलग जब चर्चा करेंगे तो पहला आपका है We the people of India हम भारत के लोग समिधान के शुरोत की चर्चा करता है कि समिधान का शुरोत आखिर क्या है तो उसका प्रस्ण होगा हम भारत के लोग भारत की जनता अंतिम प्रभुशत्ता भी भारत जनता में नहित है ऐसे प्रस्ण आते हैं कुश्चन आता है इसा तो हम भारत के लोग लाश्ट में है इस समिधान को अंगिकरित अध्यनेमित और आत्मार्पित करते हैं एड़ाप्ट इनाक्ट और गिव टू आवरसेल्फ दा कंस्शूशन तो ये ध्यान में रखना है इसका तातपर ही क्या होता है तो हम भारत के लोग सब्द से तीन इससे तीन अर्थ निकलते हैं तीन पॉइंट इससे निकलता है पहला अंतिम परभुत्व संपन्ता जनता के पास है एक दूसरा शमिधान के निर्माता जनता के वास्तविक परतनिधी थे और भारतिय समिधान का निर्मान भारतिय जनता ताकि शुकिर्ति और शहमति से हुआ है तीन पॉइंट इसे निकलता है इस रोत से आपको तीन पॉइंट की जानकारी मिलती है आप दुबारा रिमाइंड करके भी वीडियो को जरूर देखेंगे ताकि आपको जानकारी हो जाएगी हमने क्या बताया अगर कहीं शूर जाता ह है क्लास में आगे बढ़ जाता है लेकिसमें आपको रसकता। वीडियो को बैक कर सकते हैं वी डियो को परबढ़ कर सकते हैं तो आप दुबाराद इसको देख ले कि दूसरा मिक्रय में इसमें भारत की परकृति के बारे मादियो जनकारी सुनेंगे देखें और नोट करलेंगे हैं सब्रैन शम्परभुता संपन भारत यह प्रभुता शम्पन कंट्री है इसका तातपर और फॉपर आध llं ह्प्रभुेज है तो हमारा देश शम्परभु है इसका मतलब है भारत नतों किसी अनियर्वरहन है नहीं इसके उपर किसी और देश की सकती है अपने विदेश नीती में भारत पूरी तरसो तंत्र है किसी के अधिन नहीं है दुसरा शमाजवादी समाजवादी तत्व काफी इंपॉर्टेंट है और भारत्य समिधान में 42 समिधान संसोधन में इसको जोड़ा गया है यह मुल समिधान में नहीं था समाजवादी धर्म निप्रेक्षता यह दोनों सब्द और एक अखंडता शब्द नहीं था इसकी चर्शा हम लोग बाद में करेंगे तो समाजवाद का तत्वरी होता है आप इसको ध्यान से सुनेंगे उत्पादन के नियंतरन नहीं होगा शामुदाइक नियंतरन इसको समझेंगे उत्पादन के साधन पुंजी जमीन और श्वामित्र आदी सामुदाइक नियंतरन में होंगे इसका तात्वर्य होता है कि यह पुंजिवादी और माक्षवादी दोनों के बीच का कॉंसेप्ट समाजवाद भरत में जो समाजवाद है वह लोग तांतरिक समाजवाद है या धियान रखना है लोग तांतरिक समाजवाद में जनता की भूंगा काफे महत्पुर्ण होती है इसमें गरीवी बिमारी अबसर के आश्रामानता को समाप्त करने का उदेश होता है और पुंजी का महत्व कम और जनता का महत जादा होता है और यह शामयवादी जो विचार धारा है उससे भी अलग है समाजबाद में ऐसे राजजासित समाजबाद होता है राज का सारा कंट्रोल होता है राश्चेकरन हो जाता है हर एक छेतर का राश्चेकरन हो जाता है उसी बात यहां पर नहीं है हमा और जैसे आब सकता होगी इस पर डिटेल्स में चर्चा किया जाएगा अलग से मेंस के क्लासिस बगारे में इसको भी विस्तार से चर्चा की जाएगी अगला हमारा सब्द है महत्कूर सब्द है धर्म निर्पेक्च शेकुलर भारत एक धर्म निर्पेक्च राष्ट है राज का न तो कोई अपना धर्म होगा नहीं किसी धर्म का वो भी रोध करेगा बल्कि राज के नजर में सभी धर्म श्रमान होगे किसी धर्म साथ कोई भेदभाव नहीं होगा और इसके लिए भारते समिधान के भाग तीन आप लोग जानते है फंडामेंटल राइट ठीक इसके अलावा आप लोकतांत्रिक सब्द का देखेंगे भारत्य समिधान में जो चौथा सब्द हमारा है लोकतांत्रिक और फिर गनराज्य लोकतंत्र का मतलब होता है इसको अंग्रेजी में डेमोक्रैसी बोलते हैं डेमो और क्रेरिया दो सब्द से बना हुआ है इसका मतलब लोग और सासन लोगों का सासन मतलब भारत का जो सासन होगा लोगों के दोरा शूनी गई जो तंत्र है चूने गई जो संसद है उसके दोरा चलेगी चूने के परत्निधियों के दोरा सरकार चलाए जाएगी और जो हमारी कारी पालिका होगी वह संसद के परती जिमेवार होग यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो आप जानते हैं कि हम लोग हर एक पांच वर्स के बाद अपने देश में चुनाओं में भाग लेते हैं चाहे वो लोग सभागा हो और अपने पर्टेंडियों को चुनते हैं और इस प्रकार लोग तंद्र को लोग बनाते हैं दूसरा एक राज में बेसिकली बहुत तरह के राज होते हैं लेकिन राज में दो चीज़ समझना है एक होता है जिसको हम लोग बात करते हैं राज तंत्र दूसरा है गन तंत्र राज तंत्र में राज का जो हेड होता है राज का जो मुखिया होता है वह आनुवांसिक होता है जैसे हमारे देश के जो मुखिया है राष्ट्रपति वह चून कराते हैं लोक्षभा राष्ट्रभा और विधान सभा के सभी निर्वाजी सदस उनकर चूनाओं में भाग लेते हैं और प्लाष्पति के कलास में मैं अलग से उसकी चर्चा करूंगा इसके अलावा आप आगे देख रहे हैं समिधान के उद्यश में यह शब्द है खासकर न्याय, शुतंतरता, शमानता और बंदुत्व यह जो सब्द है यह काफी मैने रखता है जानकारी के लिए बहुत इंपॉर्डेंट है पहला समाजिक आर्थिक राजनितिक न्याय, जस्टिश, सोसल, एकोनोमिकल और पॉलिटिकल जस्टिश, समाजिक आर्थिक राजनितिक न्याय, इसमें समाजिक आर्थिक राजनितिक न्याय की बाज हम करेंगे यह सब्द काफी इंपॉर्टेंट है और लोकतंतर की वेवस परदान किये हैं भारतिय समिधान के अनुछेद 14-18 में आप जानते हैं कि समानता का अधिकार है और इस परकार समाजिक दिश्टिकों से जस्टिस अस्थापिद करने कोशिस करने का प्रावधान किया गया है दूसरा इकोनोमिकल जस्टिस आर्थिक न्याय के तहट आप देख रहे हैं कि किसी परकार के पुरूसव महिला के बीच में भेद भाव नहीं है इना तो एक पॉइंट में भेद भाव है समानकार के लिए समान वेतन का प्रावधान किया गया है इसी परकार लोग नियोजर में अफसर सभी लोगों तक समान रूप से होना चाहिए आर्थिक न्याय में यह इंपॉर्टेंट सब्द है वित्रन जो लाव का वित्रन है सभी लोगों तक समान रूप से होना चाहिए हलाकि यह बेवहरी रूप से कितना है यह अलग बात है यह डिबेट का विसे है लेकिन वित्रन important है दूसरा यह राजनितिक न्याई की बात है राजनितिक न्याई में दू चीज़े सोतंत्रता का राजयनिति सोतंता परदान किया गया है Mother-s smoke-डिक्रेंड दिया गया हम लोगों को एक UVS कर प्रकार भारत में जो भाध का नागरिक है किसी भी समयधानिक देखेंगे जो रस्यन रेवुलूशन है उससे प्रभावित है यह समाजी गार्थी राजितिक न्याय की जो अब धारना है कभी कोछ नगर आ जाता है यह कहां से प्रभावित है तो रस्यन रेवुलूशन आप उसमें जरूर लिखेंगे और इसके साथ-साथ यहां मैं बता देना चाहता हूं कि देखिए आगे है स्वतंत्रता शमानता और बंधुत्व लिवर्टी और फ्रेटर्निटी यह सब्द है यह फ्रेंज रेवुलूशन से इंस्पार्ड है तो इससे प्रस्त भी यहां बन जाता है तो ध्यान से इसको आप देखेंगे तो आगे स्वतंत् घृत्ता में पांस सब्ड हैं थाव एक्स्परेशन विलीजिब इथेण वर्षिप विचार अविविक्ति धर्म और उपाशना के सोतंता का उलेक किया गया है तो आप देखेंगे इसको विचार व्यक्ति विश्वास धर्म और उपाशना के सोतंता भाग तीन में इसका वर्नन है भाग तीन भाग तीन में आठकिल उनीश में इसका वर्नन है विसिकली 19 में सोतंतता का उलेक किया गया है 19-1 आप जानते हैं इसमें ABCD के बारे आप जान लिजिए का ध्यान से इसको आप बूक्स में भी देख सकते हैं किसी कोई भी व्यक्ति अपना विचार और उसका अब्यक्त करने की अजादी रखता है किसी प्रकार के विश्वास को पायम रख सकता है धर्म को मानने में भी वो सतंता उसको दी गई है और उपासना करने का अपना तरीका है या किस प्रकार से मुर्ति पूजा करेगा या मुर्ति पूजा नहीं करेगा मंदीर में जाएगा इस प्रकार के उसकी आजादी दी गई है और ये वक्तिक्षिक अधिकार के लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि सतंता के बीना समंता का कोई उद्यश नहीं होगा सतंता के बीना फिर लोकतंत के स्थापना नहीं होगा इसलिए बहुत इंपॉर्डेंट है इसके आगे समंता का अधिकार है यह शम्ता इसमें दो तरह की सम्ता का बात है स्टैटस और अपर्चुनिटी की सम्ता अवसर और परतिष्ठा की सतन्ता सम्ता है तो अवसर की शमानता में आठकिल सुल्ह में प्रावधान किये गए हैं कि लोक नियोजन में अवसर की शमानता होगी यह बहुत इंपर्टे भाग तीन मौलिक दिकार के भाग तीन अवसर की समानता की उलेक हैं इसके अलावा स्टैटस परतिष्ठा अनुच्छेद 18 में इसका उलेक किया गया है मैं आठकिल इसलिए बता रहा हूं कि प्रस्तावना का आखिर क्या इंपर्टेंस है किस प्रकार से भारतिय समिधान का यह दर्शन है यह सीध होता है कि भारतिय समिधान में जो बातें कही गई है वो सारी बातें यहां देखने को मिल रही है सारे तत्थ यहां पर दिख रहा है तो इसको जोड़कर देखेंगे आप इसको समझेंगे के द्वारा इसके साथ साथ एक सब्द है बंदुत fraternity भायचारे की बात करता है मतलब भारतिय समिधान में हम पूरे भारतिय लोगों के बीच बंदुत को बढ़ावा देने के भाव को भी समाहित किया और इसके लिए दो-तीन तरह की बात इसे एकल नागरिकता से क्या होता हम सभी भारत के नागरिक होते हैं ना कि किसी अलग अलग स्टेट के इससे भी आपस में राजियों के बीच में भायचारा की बात सामने आती है भायचारा प्रसाहित होता है इसे दूसरा आप देखेंग से उपर उठकर आपसी भायचारे के भावना को रुस्ताहित करेगा तो फ्रेटर्निटी के लिए यहां भी उलेक है मौलिक अधिकार मौलिक करतब में उसका उलेक किया गया है तो इस तरह से इस बात को बहुतर तरह के समझने के जुरत होती है वहां जो हमारे प्रस्ताबन ब्यक्ति की गरीमा व्यक्ति का श्रम्मान और एकता और अखंड़ता एकता और अखंड़ता यह शब्ड आ रहे हैं तो यह इसको बढ़ाने के लिए हम बंधुत्व की बात कर रहे हैं कि तो अखंड़ता सब्द को भी 42 समिधान संसोदन से जोड़ा गया है इसको याद तो यहां तक था इसके अलावा इस प्रस्ताबना के थुरू आप देखेंगे कि समिधान के लागु होने की तिथी का विजिक्र किया जाता है प्रस्ताबना भारतिय समिधान का भाग है यह बहुत ही debatable पार्ट है बहुत controversial पार्ट रहा है कि प्रेम्बल इस पार्ट अब कंसुशन और नोट समिधान का भाग है या नहीं है इस समध में आपके जो प्रस्टन आएंगे कुछ cases है सरोच नियाले में जो चर्चा हुआ है कीसे जैसे बेरुभारी केस युनियों केस उनिसाठ्ठ में इसमें कहा गिया था कि सम्मिधра। का भाग नहीं है और या आप याद रख्थेंगे किस केस में भारतिय परस्तावना का भाग नहीं प्रस्तावना का भाग है तो आपका आंसर होगा केश्वनन्द भरती केस किसरा एलाइसी इंडिया केस 1995 का है इसमें उच्छतव न्याले ने यह निर्ने दिया था कि यह इंटिग्रल पार्ट ऑफ दा कंश्यूशन है आंत्रिक भाग है यह आंत्रिक भाग है इस परकार प्रस्तावना के बारे में अलग-अलग केस में अलग-अलग परकार से चर्चा की गई है जिसे ध्यान में रखने के हो सकता है और प्रस्तावना को जब हम लोगन लागू किया तो इसको अंत में जोड़ा गया ध्यान किया किसी भी पुस्तक म कि मैं हलाखी प्रेफ्स या भुण का स्टार्ट में होती है और इसमें इसमीञे बीजिक से अधर चुलापड किया गया इसको सारे को deco कर लिए उसके बाद अगर आता है तब लिखेंगे इसके बाद यहा दो चीजा और ध्यार में रखने की जूरत है यह बहुत सर प्रस्ण परिक्षा में इससे हो सकता नहीं है लेकिन आपको जनकाई रखना है यह ना तो विधायका की सक्तियों का सुरोत है और नहीं विधायका की सक्तियों पर बंधन लगाता है प्रोहिबिट करता है यह याद रखना है दूसरा इसको हम लोग बोलते हैं आपरीवर्तनिय नहीं है मतलब कि इसके प्रोभीजन को कोड के द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता है इसा कोई mandatory नहीं है जैसे कि fundamental right है fundamental right court में justiciable है रेक्टिव प्रिंस्पल नहीं है प्रस्तावना भी नहीं है यह दिहां रखना है कि क्या प्रस्तावना में संसोधन की संभावनाएं हैं संसोधन किया जा सकता है यह कोशन पहले उठा था जब भारती समय भारती केस में उपर देखा था तो चुकी केसवनन्द मामले में कहा गया कि प्रिंबल is the part of consumption यह समिधान का भाग है जाहरे जो समिधान का भाग होगा उसमें संसोधन भी तो होगा तो समिधान की प्रस्तावना में संसोधन हो सकता है और इसी अधार पर समिधान संसोधन किया गया बेलेशमा समिधान संसोधन उसीहत्तर और तीन सब जोड़े गए समाजबादी, धर्मनिरपेक्स, अखंडता और यह ध्यार रखिएगा यह केबल एक बार ही हुआ है अभी त ध्यान की एक बार ही संसोधन हुआ है और इसके बाद हम लोग अब जो इसे प्रस्तावना से जुड़े हुए कुछ प्रस्णों पर चर्चा करेंगे और मैं उम्मीद करता हूं पहले प्रस्ण है भारत एक गंतंत्र है इसका अर्थ है मैंने पहले ही पताया था कि गंतंत्र का तात्पर होता है कि इसमें head of the nation is elected elected head of the nation होता है तो उसका आंसर होगा भारत में बंसानुगत सासन नहीं है तो अंसर होगा she भारत में बंसानुग nurse नहीं है दूसरा भारती समिधान किसके द्वारा शुकिरत है समिधान्न सभा द्वारा भारत की संसत द्वारा पर्थं मेरे बादी्मते सर्कार daw भारत की जन्ता द्वारा अलड़एटी हम लोग पढ़ चुके हैं यह म् भारत के समिधान को अंगेकृत अजनेमित और आत्मार्पित करते हैं कि एडॉप्ट इनक्ट एंड गिव तो आवर सेल्फ तो हम भारत के लोग के द्वारा है शुकिरत है इसलिए आंसर डी नेक्स्ट कोश्चन है कि ब्यालिश्मित समिधान संसोधन अधिनियम उनिसीशीहत्तर द्वारा प्रस्तावना में किस सब्द को नहीं जोड़ा गया तो ध्यान रखना है इसमें धर्म निर्पेक्ष समाजवादी तो जोड़ा ही गया अखंडता जोड़ा गया इसमें गुट यहां पर इसका अंसर होगा जक्नली और मेरा पर ध्यान देदाना जारोरी हे कि आप एकथा से variance में नहीं आएंगे क्हां सब्द करना है यहां आप इससे oxyють ना हो और इसको आप सहीं अंसर मानें से यार ठीक है इसलिए धर्ण मिर्प्यक समाजवादी अखनता थीनों अपका है और नहीं जोड़ा गया उसको गुठ रिप्यक्स दूसरा पीटी के परिश्यक यहां नहीं और रखना है कि जहां पर आपको कोशन नहीं वाला आएगा ये आप परिश्या हॉल में बैसे पैंसिल से जरूर इसको आप अंडरलाइन कर लेंगे गोल कर लेंगे तब आपको जल्दी से पकड में आएगा हो गलती होने की संभवनाएं कम होती है पेंसलिप नहीं होगा नेक्स्ट धर्ण मिर्प्यक सब्द भारत समिधान के उदेशका का भाग है कब से है यह संसोधन वाला प आप लोग जान रहे हैं नेक्स्ट कोश्चन है कि भारत समिधान के कि संसोधन वार प्रस्ताबना में दो सब्द समाजवादी धर्म निर्प्यक्स जोड़े गए थे तो फिर से यह कोश्चन आपका आया है वियालिश्मा और इसमें आपको अखंडता को भी याद रखना है अखंडता सब्द को भी याद रखना है तो पढ़ते समय ध्यान रखना समाजवादी धर्म निर्प्यक्स और अखंडता मतलब रिपीट होता रहना चाहिए बातों को कॉर्रेलेट करना है जोड़ना है रटना नहीं है नेक्स्ट प्रस्ट है कि निमलिक्रित में से कौन सा स भारत की समय धान की उदेशिका में नहीं है तो उदेशिका में आपका समाजवादी है पंध निर्प्यक्स है परभुत संपन सब्द है लेकिन लोक कल्यान जैसा कोई भी सब्द यहां पर नहीं है पब्लिक वेलफेर जैसा कोई सब्द नहीं है हलाकि आपको ध्यान रखना है कि भारत एक लोकल नकाई राज्य है राज्य के निति निर्टत में रैक्टर फ्रिंस्पुल आफ द श्टेट पॉलिशी में इसका विस्यस प्रावधान किया गया है लेकिन इस प्रस्त के उत्तर में कोश्चन है नहीं नहीं है तो जो सब्द वहां पर नहीं है उसको ध्या समिधान संसोधन एक बार ही किया गया है इसलिए कोई कन्फियन की बात यहां नहीं है एक बार याद रखना है नेक्स्ट कोश्चन है भारत का समिधान पुन रूप से तयार हुआ तो पुन रूप से तयार कब हुआ था 26 नौंबर 1949 उदिन तयार हो गया था और गंतंत्र हो राजपती बंसानुगत न होकर चैनित है जबकि ब्रिटेन में बंसानुगत वहां के प्रधान है राजा है वो बंसानुगत हरीडेटरी है और हम लोग के यहां चैनित होते हैं यही अंतरे ब्रिटेन और इंडिया के मामले में नेस्ट कोश्चन है भारत के संपरवुता कि दिश्मे नहीं थे तो या भार्त के जनता के पास है कि भारतस का लागो कब हुआ गS की बात करते हैं नहें है जो फ़ोकर समिद्द्रिया और बेख लोगorte इंडिया कॉल jakiś जनतान के पंश सक्कुलिक तो गंतंत्र इस दिन भारत गंतंत्र बन जाता है इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे समाजिक सम्ता का अर्थ है समाजिक सम्ता सोसल इक्विलिटी यह सोसल इक्विलिटी की बात है दमन का भाव, अफसरों का भाव, भेद भाव का भाव, scriction का भाव, यहाँ आंसर है भेद भाव का भाव, no discrimination, no discrimination, अंसर इसका होगा no discrimination, एक और प्रस्टन है, कि निमगित में से हुए कौन दोस्च सब्द हैं जिनका समाथ्बेशन, स्वामिधान संसोदन दोरा उदेशका में किया गया वह सब्दों को ध्याम रखना है हम लोगों ने पढ़ा था समाजवादी धर्म निर्पेक्ष इसलिए यहां भी कोई दिक्कत नहीं है और इसमें आप अखर्णता सब्दों को भी याद रखेंगे यहां पर भारत है एक कैसा राष्ट है धर्म निर्पेक्ष राष्ट है सेकुलर स्टेट है हिंदु राष यहां पर नहीं है हम लोग के यहां धर्म निर्पेक्ष राष्ट है this is the correct answer भारत में लौकिक सभ्वामिक्ता है क्योंकि समिधान के प्रस्तावना प्ररंब होती है और आप तो स सुरुवात ही होता है हम भारत के लोग शब्दों से इसलिए लौकिक सभ्वामिक्ता इससे पता चलता है that's all thank you thank you very much